जिसने भी तिरुपति मंदिर के रहस्यों के बारे में जाना, वो बार बार दर्शन करने को जाएगा। भगवान तिरुपति बालाजी का मंदिर और उसके चमत्कार bharatvarsh ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। यह मंदिर आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में तिरुमला पहाड़ी पर विराजमान है। यह bharatvarsh का एक aham tirth Sthal है। आमतौर पर यह मंदिर तिरुपति बालाजी के नाम से जाना जाता है, पर इसका वास्तविक नाम श्री वेंकटेश्वर स्वामी है, यानी कि विष्णु भगवान। तिरुपति भारत के सबसे प्रसिद्ध तीर्थ स्थलों में से एक है। यहाँ हर साल करोड़ों की संख्या में लोग भगवान विष्णु के दर्शन के लिए आते हैं। कई शताब्दी पूर्व बना यह मंदिर साउथ इंडिया के वास्तुकला और शिल्पकला का अद्भुत उदाहरण है। वैकुंठ एकादशी के अवसर पर लोग यहाँ भगवान के दर्शन के लिए आते हैं। लोगों का मानना है कि यहाँ आने पर उनके सभी पाप धुल जाते हैं और जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्ति मिलती है। तिरुपति बालाजी का मंदिर देश का सबसे अमीर मंदिर है। यहाँ सबसे ज़्यादा चढ़ावा चढ़ता है। कहते हैं कि जो दिल से मन्नतें मांगता है, बालाजी भगवान भक्तों की मन्नतें पूरी करते हैं और भक्त अपने बाल उनको अर्पित करते हैं। बालाजी मंदिर की कुछ रहस्यमयी बातें। भगवान वेंकटेश्वर स्वामी की मूर्ति पर बाल लगे हुए हैं जो असली हैं। ये बाल कभी उलझते नहीं हैं और बराबर मुलायम बने रहते हैं। जब आप मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश करेंगे तो ऐसा प्रतीत होगा कि भगवान श्री वेंकटेश्वर की मूर्ति गर्भ के बीच में है, लेकिन जैसे ही आप गर्भगृह से बाहर आएंगे तो चौंक जाएंगे, क्योंकि बाहर आने के बाद आपको ऐसा प्रतीत होगा कि भगवान की मूर्ति दाहिनी ओर स्थित है। कहा जाता है कि भगवान वेंकटेश्वर लक्ष्मी जी में समाहित हैं। इसी वजह से उन्हें स्त्री और पुरुष दोनों के वस्त्र पहनाए जाते हैं। भगवान की मूर्ति इतनी जीवंत है कि ऐसा लगता है जैसे भगवान विष्णु स्वयं यहाँ विराजमान हैं। भगवान के प्रतिमा को पसीना आता है, पसीने की बूंदें देखी जा सकती हैं। हर गुरुवार को भगवान वेंकटेश्वर को चंदन का लेप लगाया जाता है। ताज्जुब की बात यह है कि इस लेप को हटाने पर माता लक्ष्मी की आकृति दिखाई देती है। श्री वेंकटेश्वर मंदिर में एक दीपक हमेशा जलता रहता है। चौंकाने वाली बात यह है कि आज तक यह दीपक कभी बुझा नहीं। इस दीपक में कभी भी तेल या घी नहीं डाला जाता है। ये पता नहीं कि इस दीपक को किसने और कब प्रज्वलित किया था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।